आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन से best pharmacy college है बैंगलोर में काफ़ी सारे student comment करके पूछ रहेते हैं हमें message call कर रहे हैं कि मैं best pharmacy college बताएं बैंगलोर में सो ऐसे हम किसी भी college को आपको suggest नहीं कर सकते हैं जो भी हम आपको suggest करते हैं वो एक official website के through ही करते हैं जिस पर की बहुत सारे colleges के ऐसे reviews रहते हैं कि हाँ वो लगता है कि हाँ वो best हैं सारी चीज़े survey करने के बाद ही मैं आपके पार लिए ये video ले के आई हूँ तो आप personally call करके ये ना पूछें please कि best pharmacy college कौन से हैं किसी भी particular city में बस आप mention करें कि इस city का आप हमें बता दीजे तो उसका मैं आपको बता दूंगी उस website के through तो आज के इस video में ये ही मैं बताने वाली हूँ कि Bangalore में सबसे अच्छे और सस्ते pharmacy college कौन से हैं और जिसमें की 100% आपको placement भी मिलता है उससे पहले अगर आप BFarm कर रहे हैं करने वाले करने का सोच रहे हैं तो आपके लिए best है हमारा online platform BSP pharmacy application जो की play store से आप डाउनलोड कर सकते हैं जहां हम आपको पूरी तयारी करवाते हैं BFarm के हर एक semester की आपके घर पे notes भी deliver करवाते हैं आपको daily life classes भी करवाते हैं कहने के मतलब है BFarm में admission ले रहो तो घबराने की ज़रूरत नहीं है इंगलिश से आपको बिलकुर नहीं डरना है हमारे teachers आपको perfect कर देंगा इंगलिश में आप बहुत सारे reviews के हमारे चैनल पर वीडियो जाके देख सकते हैं students के जिन्होंने जोईन किया है जो की अपसे पह करूं बैंगलोर में बैंगलोर करनाटका में तो वह मैं college दुनिया website के थुरूँ आपको बताने वाले हूं जैसे कि मैं सारे colleges जो भी बताती हूं वह इसी website के थुरूँ आपको बताती हूं suggest करती हूं क्यूंकि इस website का जो मैंने survey किया चीज़े देखी तो वह 98-99% तक फरस्ट फॉल यहां पर बात कर लेते हैं कि 2022 की ranking के हिसाब से best pharmacy college कौन से है बैंगलोर में सो फरस्ट फॉल यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां पर first college है अचारिया and BM ready college of pharmacy जो लोग बैंगलोर से होंगे वो लोग जानते होंगे कि यह one of the best college है pharmacy के लिए अगर मैं इसकी fees की बात करूं 2,30,175 रुपे पर year की इसकी fees है बैंगलोर जैसी city से अगर आप करना चाहोगे तो इतनी fees यह normal fees होती है वहां पर बहुत high fees होती है लेकिन कुछ colleges मैं इसमें cover करने की कोशिश करूंगे जिसमें fees थोड़ी कम लगे उगे उसके बाद अगर हम बात करें next है आप तीन college of pharmacy बैंगलोर उसके बाद यहां पर next है आपकी जो है राजपुताना college of pharmacy बैंगलोर अगर मैं इसकी fees की बात करूं बेटा बी फार्म की total fees देखें बी फार्म की total fees की अगर मैं बात करूं 3,80,000 रुपे इसकी fees है total fees है आपकी चार साल की यहां से आप कर सकता है काफी अ यहां से आप भी फार्म कर सकते हैं प्लेजमेंट भी काफी अच्छा कासे प्रोवाइड करवाते हैं उसके बाद next हम यहां पर बात कर लेते हैं next है आपका स्टी जोंसन फार्मेसी कोलिज बैंगलोर अगर मैं इसकी fees की बात करूं 96,000 इसकी आपकी fees होने वाली है ठीक है 96, 96,000 इसकी fees होने वाली है आप इसका voucher वगेरा डाउनलोड करके देख सकते हैं उसके बाद अगर हम यहां पर बात करें next जो आपका कॉलिज है यह आपका कॉलिज है NITTE College of Pharmaceutical Science बैंगलोर में यह है इसकी fees की अगर मैं बात करूं एक लाग 75,000 रुपे first year की fees है तो आप इसमे भी admission ले सकते हैं काफी अच्छा placement यह आपको provide करवाते हैं next अगर मैं बात करूं यहां पर यह है आपका East Point Group of Institution इसकी fees जो है एक लाग 71,000 इसकी fees है तो यहां पर भी आप admission ले सकते हैं then हम next बात करते हैं आपका PES University जिसकी जो फीस है वो फीस है आपकी 2,002,002 लैक रुप पर इयर इसकी fees होने वाली है M Farm के लिए B Farm के लिए जो इसकी fees होने वाली है वो होने वाली है 1,20,000 एक लाग बीस जार रुपे आपकी इसकी fees होने वाली है किसके लिए मेरे हिसाप से काफी सारे institute colleges मैंने आपको बता दिये अगर मैं इहां पर बात करूं आपकी जो सबसे कम फीस वाला कॉलिज है तोटल फीस देखे इस वाले कॉलिज की स्टी जोन्स फामेसी कॉलिज बैंगलोर करनाटका 96,000 या तोटल फीस दिखा रहा है भी फामेसी की अब मेरे हिसाफ से तो यह कुछ इसमें गलत ही है आप एक बाद चेक कर लिजेगा इसमें पर इयर ना करके टोटल फीस दिखा रहा है तो एक बार आप चेक कर लिजेगा बात कर लिजेगा इनके कॉन्टेक नमबर जो दिये हुए होंगे उनसे अब किसी भी कॉलिज का अगर आपको complete detail देखनी है तो आप कहां से देख सकते हैं इसे कि अगर मैं बात करूँ यह राजपुताना कॉलिज और फामेसी बैंगलोर इस कॉलिज के हम कोर्सिस और फीस पे गैसे क्लिक करते हैं तो हम यहां पर रिडारेक्ट हो जाएंगे इसके कॉलिज इसके फीस पे completely हम रिडारेक्ट हो जाएंगे तो देखें यहां पर बीफामेसी की जो complete fees दिखा रखी है वो दिखा रखी है 3,80,000 रुपे eligibility यहां पर 10 प्लस 2 दिखा रखी है उसके बाद यहां पर बाकी की भी बहुत सारी चीजे हैं जो कि आप देख सकते हैं जो कि आपके लिए best है तो यहां पर देखें नेक्स आपका यहां पर अगर मैं बात करूँ gallery की तो आप देख सकते हैं कुछ इस type का interface इस college का है कुछ इस type की library आपको यह provide करवाएंगे और भी काफी सारे photographs आप यहां पर देख सकते हैं जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ यह कुछ photographs हैं यह laboratory हैं यह front है यह labs हैं तो इस तरीके से जाके आप खुदी अपने level पर जरूर एक बाह सर्च कीजेगा देखिएगा चीजे जब ज़्यादा better रहेगा उसके बाद यहां पर आपको इसके news, articles, सारी चीजे देखने को मिल जाएगी information अगर आपको कोई भी चाहिए तो यहां पर आपको क्या करना है download course detail download course detail पर आपने click करना है जैसे आप click करेंगे तो आपको login करने के लिए बोलेगा login करके आप इसकी सारी details देख सकते हैं आपके mobile में PDF download हो जाएगा महां से आप सारी details इसकी निकाल सकते हैं clear हो रहा है बैंगलोर में बेटा अगर आपने admission लेना है अच्छा placement चाहिए है तो उसकी fees college की date से 2,00,00,00 रुपे पर year ही होगी otherwise कम fees वाले हाँ पर college आपको जादा देखने को नहीं मिलेंगे okay then मेरा वीडियो आज के लिए आपके लिए अगर informatic रहा हो तो please like कीजेगा channel पर नहीं सब्सक्राइब कर लीजेगा जाज़ादा वीडियो को share कीजेगा जो candidate बैंगलोर से है उन लोगों के लिए बहुत informatic होगी ये वीडियो तो आप लोग share कर दीजेगा जिसे की उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके जिनके लिए बहुत महत्पूर्ण है मिलेंगे नेक्स informatic वीडियो के साथ तब तक के लिए धने बाद नमस्कार